बड़ी विडंबना है जिस प्रकार का व्यवहार आज कांग्रेस पार्टी और कुछ और अपोजिशन पार्टी सड़क पर उतरकर कर रही हैं। एक बात तो स्पष्ट है, सदन के अंदर जिस प्रकार संसद को सड़क बनाने की चेष्टा की गई, जिस प्रकार अराजकता संसद के अंदर इन ऑपोजिशन पार्टीज ने और खास करके राहुल गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने दिखाया है, पूरा देश शर्मसार हुआ है, लोकतंत्र शर्मसार हुआ है। केवल आदरणीय वेंकैया नायडू जी नहीं रोए हैं, मैं तो कहूंगा लोकतंत्र का हनन हुआ है और लोकतंत्र रोई है। बड़ा दुखद है, पहली बार संसद के इतिहास में इस प्रकार हुआ है कि लॉबी में गेट तोड़ दिया गया हो, कांच की एक गेट तोड़ दी गई जिससे कि एक सुरक्षाकर्मी भी हताहत हुई है, वह भी आज अस्पताल में है। मार्शल्स के साथ जिस प्रकार का दुर्व्यवहार किया गया है वह भी कल हमने देखा है। सदन में चर्चा करनी होती है, सदन को इस प्रकार से धो डालना, सदन में चर्चा न करना, ये पराकाष्ठा होती है अराजकता का और इसी पराकाष्ठा को कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व ने प्रदर्शित किया है। बहुत दुख का विषय है, कोरोना को लेकर पूरे देश में चिंता का माहौल है। क्या तीसरी लहर आएगी, इन सभी विषयों पर देश जानना चाहता है। ये वही लोग हैं, ये वही विपक्षी हैं जो कह रहे थे कि एक स्पेशल सेशन पार्लियामेंट का बुलाना चाहिए, मगर जब पार्लियामेंट सत्र में था, सेशन चल रहा था, एक दिन कोरोना पे चर्चा नहीं होने दी। क्या देश ऐसे लोगों को माफ करेगा? कदाचित नहीं। देश ऐसे लोगों को माफ नहीं करेगा। ये लोकतंत्र की हत्या करने की कोशिश कर रहे हैं और यही नतीजा है, इन्होंने जो संसद को सड़क बनाया, यही नतीजा है कि आज देश की जनता राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी को सड़क पर छोड़ के आई है। आज उनको सड़क पे ले आई है देश की जनता। आज वो कहीं जीत नहीं पा रहे हैं, आज वो कहीं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं लोकतांत्रिक तरीके से, क्योंकि जनता जानती है वो देश से और देश के लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं से अपने परिवार को कहीं ऊपर रखते हैं।